Good morning, all India radio और राज्यसभा के एनालिसिस में आप सबों का स्वागत। अगर all india radio के अंदर न्यूज़ की बात करें तो एक न्यूज़ है, डिस्कस करेंगे। देश देशांतर के अंदर एग्रीमेंट ऑफ सीज फायर के बारे में डिस्कस किया गया है, डिस्कस करेंगे। और देश देशांतर के अंदर जो बात की गई है वो बात की गई है चुनाव के बारे में, जो डेट अनाउंस हुआ है तो इम्पोर्टेंट नहीं है। जो बचा हुआ आर्टिकल है एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का, उसको डिस्कस करेंगे देश देशांतर का। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहली न्यूज़ जो है बस एक छोटा सा टर्म है, जोजिला रूट। मतलब जोजिला पास कहाँ है? लद्दाख में है। बस यही दिखाना था मुझे। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। सीज फायर एग्रीमेंट किसके साथ? ऑब्वियसली पाकिस्तान के साथ ही होगा। 2003 के बाद, 2003 में हुआ था, अभी हुआ। आखिर पाकिस्तान ने सीज फायर एग्रीमेंट साइन क्यों किया? तो पहला रीज़न इकोनॉमिक सिचुएशन, कोरोना के कारण, या फिर वैसे भी पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन ख़राब होती है। दूसरा रीज़न, एफ ए टी एफ में जून में उसका रिवाइव होना है, तो उसमें भी उसको ब्लैक लिस्ट ना हो जाए, इसके लिए। तीसरा, यूएसए उसको सहायता देना बंद कर दिया है। चौथा रीज़न, पाक के इंटरनल प्रॉब्लम पॉलिटिक्स भी चल रहा है। पांचवा रीज़न, देखो यूएसए ने जब से घोषणा किया है तालिबान से वो हम, मतलब यूएसए ने तालिबान से यूएसए के सैनिक बाहर चले जाएंगे, तब से इनको दिक्कत हो रही है। दो चार बातें हैं और बाकी तो और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन पाकिस्तान कितना खरा उतरता है इस सीज़ फायर एग्रीमेंट पे वो तो देखने वाली बात होगी। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। Cooperative federalism की बात की गई है। Cooperative federalism है क्या? सबसे पहले तो इसको समझने की कोशिश करेंगे। आर्टिकल वन हमारा क्या कहता है? यूनियन ऑफ इंडिया, मतलब भारत एक संघ होगा। अब देखो ये जो यूनियन ऑफ इंडिया है बहुत व्यापक शब्द है। भारत को तोड़ा नहीं जा सकता है, पूरा भारत एक है। मतलब जैसे श्रीलंका की बात करें, यहाँ पर श्रीलंका है तो श्रीलंका एकात्मक वाला बात हो जाता है। हमारे यहाँ स्टेट है, स्टेट टूट सकता है लेकिन सेंटर नहीं टूट सकता है। पहले हम इसी की बात करते हैं। यहाँ सरकार जो होती है, पहला पॉइंट, दो या दो से अधिक स्तर वाली भी हो सकती है। दूसरा पॉइंट, अलग-अलग स्तर की सरकारें एक ही नागरिक समूह पर शासन करती है, करती है, दो तीन पार्टियां मिलकर के करती है। विभिन्न स्तरों की सरकार का अधिकार क्षेत्र, जो गवर्नमेंट का जो एक लिमिटेशन होता है, जैसे state list, union list, concurrent list, एक लिमिटेशन होता है कॉन्स्टिट्यूशन के फ्रेमवर्क के अंदर। चौथा पॉइंट, हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन का कुछ प्रोविज़न है, उसको स्टेट नहीं बदल सकता है, सेंटर बदल सकता है। मतलब स्टेट स्टेट से भी तो लोग रिप्रेजेंटेशन में लोकसभा में जाते हैं, राज्यसभा में जाते हैं, तो इसको भी cooperative federalism का एक अच्छा उदाहरण कह सकते हैं। अगर स्टेट और सेंटर में नेक्स्ट पॉइंट कोई विवाद हो जाए तो हमारा न्यायपालिका है, जुडिशरी है, और 2010 में जुडिशरी ने कहा था अगर कोई विवाद हो जाए तो पहले इंटर मिनिस्ट्रियल मीटिंग में जाए, इंटर मिनिस्ट्रियल मीटिंग में जाए, उसके बाद उस पर वर्क हो। इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं इंटर स्टेट काउंसिल में। अब देखो, प्लानिंग कमीशन को हटा करके नीति आयोग बनाया गया, तो नीति आयोग भी कुछ और एक्स्ट्रा लेकर के चले। देखो, आपसी भरोसा और साथ रहने की सहमति, दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। तो cooperative federalism बहुत सारे देशों में है, लेकिन भारत में बहुत सारी विविधताएं होने के बाद भी एक अलग तरह का कोऑपरेटिव कॉपरेशन देखने को मिलता है, सेंटर स्तर पे, स्टेट स्तर पे या जिला स्तर पे। और जिला स्तर की बात करूँ तो अभी रिसेंटली कोरोना जो हुआ, हर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने, हर स्टेट में, हर डिस्ट्रिक्ट ने अपने अपने स्टेट को, अपने अपने गांव को, यहाँ तक कि विलेज में भी एक कोऑर्डिनेशन देखने को मिला कि विलेज के लोगों ने भी अपने एरिया को ब्लॉक किया। तो ये cooperative federalism का बहुत अच्छा उदाहरण, आप इसको यूज़ कर सकते हो। वो नेचुरल डिसास्टर हो या डेवलपमेंट की बात हो, हमारी भौगोलिक ज्योग्राफिकल कंडीशन जो है यूरोप के बराबर ज़रूर होगा, लेकिन हमारी जनसंख्या बहुत बड़ी है, तो इतनी विविधता होने के बाद भी हम जो हैं सो साथ हैं। हाँ, एक चीज़ और है कंक्लूजन में कि पॉलिसी फ्रेमवर्क में आप यूनिटी के अनुसार नहीं देख सकते हो। बिहार की जो है इंफ्रास्ट्रक्चर अलग है, बिहार का क्लाइमेट कंडीशन अलग है, यूपी का क्लाइमेट कंडीशन अलग है, अब केरल का क्लाइमेट कंडीशन अलग है, तो उसके उसके अनुसार फ्रेमवर्क होना चाहिए। नॉर्थ ईस्ट का फ्रेमवर्क अलग है, administrative relation, legislative relation, financial relation, ये सब जगह के अनुसार तय होना चाहिए। अब जो एनसीईआरटी पढ़ोगे, मेरे हिसाब से I think eleventh वाली तो आपको मिलेगा, नई वाली टेंथ में और पुरानी वाली एलेवेंथ में आपको cooperative federalism के बारे में मिलेगा। बहुत अच्छी अच्छी बातें कही गई हैं, मौका मिले तो पढ़ना। आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you.